Hey guys, welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जनरल क्विज का पार्ट टू। जैसा आपको पता है यूकेपीसीएस के एग्जाम होने हैं, जैसे Uttarakhand police, lekhpal patwari, Bandi रक्षक पुलिस, forest guard. उसके अलावा जो भी आपका एग्जाम है उन सभी में ये क्वेश्चन आपकी काफ़ी मदद करेंगे। गाइज, इस वीडियो में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट बीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो आपकी एग्जाम में काफ़ी मदद करेंगे। गाइज, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, डचों ने बंगाल में डचों ने बंगाल में अपने पहले केंद्र की स्थापना की, ठीक है। तो डचों ने बंगाल में अपने पहले केंद्र की स्थापना जो की थी वो कहाँ पर की थी? चिनसुरा में, ठीक है, चिनसुरा में की थी गाइस, ठीक है, एक जगह थी चिनसुरा। अगला हो जाएगा, वायुमंडल में किस सतह में तापमान स्थिर रहता है? तो वायुमंडल में किस सतह में जो है तापमान स्थिर रहता है? तो वो कौन सा है गाइस? समताप मंडल। कौन सा है? समताप मंडल। अगला हो जाएगा, भारत में कार्य के बदले अनाज कार्यक्रम शुरू किया गया। तो भारत में कार्य के बदले देखिए अनाज कार्यक्रम जो शुरू किया गया था, ये शुरू किया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में, ठीक है, यानी ये वाला जो ऑप्शन है गा वाला, ठीक है, वैसे सी ऑप्शन ही हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सर्किट कोर्ट प्रणाली का जो है अंत किया था? तो सर्किट प्रणाली जो कोर्ट प्रणाली थी उसका जो अंत किया था किसने किया था? लॉर्ड बेंटिक ने, ठीक है, किसने किया था? लॉर्ड बेंटिक ने। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, भारतीय विधि रिपोर्ट अधिनियम प्रथम बार पारित हुआ था। तो भारतीय विधि रिपोर्ट अधिनियम जो प्रथम बार पारित हुआ था ये कब हुआ था गाइज? अट्ठारह सौ पिछहत्तर में। कब हुआ था? अट्ठारह सौ पिछहत्तर में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, भारतीय संविधान निम्नलिखित में से किस न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की व्यवस्था करता है? तो याद रखेंगे भारतीय संविधान जो है निम्नलिखित में से किस न्यायालय में जो है तदर्थ, ठीक है, तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की व्यवस्था करता है? तो ये है सर्वोच्च न्यायालय में, ठीक है, किसमें करता है? सर्वोच्च न्यायालय में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में, ठीक है, उपराष्ट्र राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में भारत के राष्ट्रपति का दायित्व कौन संभालता है गाइस? तो देखिए जब राष्ट्रपति ना हो, उपराष्ट्रपति भी, इन दोनों की अनुपस्थिति हो, ये दोनों ना हो, ठीक है, तो इनकी जो अनुपस्थिति में जो है राष्ट्रपति का दायित्व जो है, यानी राष्ट्रपति का पद का जो कार्यभार है वो कौन संभालता है? तो आप याद रखेंगे भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, यानी हमारा गा वाला ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट में प्रत्येक होस्ट कंप्यूटर के पास होता है। तो देखिए इंटरनेट में प्रत्येक होस्ट कंप्यूटर के पास जो होता है गाइज क्या होता है? एक यूनिक आईपी एड्रेस, ठीक है, एक यूनिक आईपी एड्रेस।
अगला क्वेश्चन हो जाएगा, ऑफिस 2007 में एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट की फाइल का एक्सटेंशन होता है। तो देखिए ऑफिस 2007 में जो एम एस वर्ड है, ठीक है, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट की फाइल है, उसका एक्सटेंशन क्या होता है? तो उसका जो एक्सटेंशन होता है डॉट डॉक, ठीक है, डॉट डी ओ सी यानी डॉट ये जो इसका एक्सटेंशन होता है। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक काल का चाणक्य किसे कहा जाता है? तो आधुनिक काल का चाणक्य किसे कहते हैं गाइज? मैकियावेली को। किसको कहते हैं? मैकियावेली को। अगला हो जाएगा, क्रिप्स मिशन भारत में आया था। तो क्रिप्स मिशन भारत में जो आया था गाइज, कब आया था? 20 मार्च 1942 को, ठीक है, 20 मार्च 1942 को। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष में मुगल बादशाह शाह आलम के द्वारा कंपनी को बंगाल की दीवानी प्रदान की गई थी? तो कब की गई थी? 1765 में, ठीक है, कब की गई थी? 1765 में। अगला क्वेश्चन है, रैनबाई का सिद्धांत संबंधित है। तो देखिए रैनबाई का जो सिद्धांत है वो किससे संबंधित है? व्यक्तिगत अंतर्राष्ट्रीय विधि से। किससे है? अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है, व्यक्तिगत अंतर्राष्ट्रीय विधि से। तो रैनबाई का संबंध है व्यक्तिगत अंतर्राष्ट्रीय विधि से। अगला है, भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना की। तो देखिए भारत में पुरातत्व विभाग की जो स्थापना की थी गाइज, वो किसने की थी? लॉर्ड कर्जन ने। किसने की थी गाइज? लॉर्ड कर्जन ने। राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य निर्वाचन आयुक्त की जो नियुक्ति करता है गाइज, कौन करता है? राज्यपाल। कौन करता है गाइज? राज्यपाल। अगला है हम्बन टोटा, ठीक है, वैसे हम्बन टोटा है इस तरह से होता है। तो हम्बन टोटा पोर्ट स्थित है। तो ये पोर्ट जो स्थित है गाइस कहाँ पर स्थित है? श्रीलंका में। कहाँ पर स्थित है ये? श्रीलंका में। अगला है मगध महाजनपद की राजधानी थी। तो मगध महाजनपद की राजधानी क्या थी? सोलह महाजनपद थे गाइस, ठीक है। तो मगध महाजनपद था उसमें, तो उसकी राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र। क्या थी? पाटलिपुत्र। अगला है भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह स्थित है। तो भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक जो बंदरगाह स्थित है गाइस वो कहाँ पर है? मुंबई में। कहाँ पर है गाइस? मुंबई। अगला है देशांतर रेखाओं की संख्या है। तो देशांतर रेखाओं की जो संख्या होती है गाइस कितनी होती है? 360। कितनी होती है? 360। अगला है सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा किस देश से दिया था? तो देखिए सुभाष चंद्र बोस ने जो दिल्ली चलो का नारा दिया था गाइस, ये कहाँ से दिया था? सिंगापुर से। कहाँ से दिया था गाइस? सिंगापुर से। तो गाइस ये थे आज के जीके के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम Uttarakhand police, lekhpal patwari, Bandi रक्षक पुलिस, forest guard और जितने भी एग्जाम होने उन सभी में क्वेश्चन आपकी काफ़ी मदद करेंगे। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल study with devbhoomi को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में देखिए आपको घंटे के निशान को जरूर क्लिक कर लेना है, क्योंकि आप किसी भी वीडियो के नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाएंगे। क्योंकि देखिए जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं उसके बराबर में जो है ऑल नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन आता है, ठीक है, उसको आप जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि जो भी वीडियो आती है, रेगुलर वीडियो आती हैं, चाहे वो उत्तराखंड जीके की हो, तो आप उस जो उसकी उस वीडियो को है देख सकें और अपनी तैयारी को अच्छा कर सकें। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.